नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। आज हम इस वीडियो पर कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे और वह टॉपिक मुख्य रूप से केंद्रित होगा हमारे एक नए इनिशिएटिव पर जिसका नाम है CGPSC MAINS PROGRAMME। हम क्या बात करेंगे तो CGPSC MAINS PROGRAMME है क्या, उसका कार्य वो कैसे करेगा, उसका उद्देश्य क्या है, उसका लाभ क्या है, और उसके बाद हम एक और इम्पॉर्टेंट पिलर पर बात करेंगे कि जब भी आंसर राइटिंग किया जाए, उत्तर लेखन अभ्यास जब किया जाए तो किन प्रमुख विशेष बातों का ध्यान रखा जाए जिससे एक सही दिशा में आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की शुरुआत कर सकें। अब चूंकि यह हमारा प्रोग्राम शुरू हो चुका है तो इस समय पर इन बातों पर चर्चा करना बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है। तो चलिए, CGPSC MAINS PROGRAMME है क्या? तो CGPSC MAINS PROGRAMME हमारा एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें हम बड़ी से बड़ी मात्रा में छात्रों को मेंस के संबंधित मार्गदर्शन दे सकें। तो अब प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो चुका है, आंसर की भी आ चुका है और लगभग लगभग छात्रों को ये अंदाज़ा हो चुका होगा कि कौन सेफ जोन पर आ चुके हैं, अर्थात प्री क्वालिफाई कर रहे हैं और मेंस अब वो लिखेंगे। और जब ये अंदाज़ा आ गया है तो एक क्षण भी अगर हम या, या फिर कुछ और चीज़ों पर ध्यान लगाएं तो हमारे लिए वो समय की बर्बादी होगी। तो अब ये पर्याप्त समय आ चुका है, ये उपयुक्त समय है कि आप बहुत ही तेज़ गति से अपनी मेंस की आंसर राइटिंग पर कार्य करना शुरू कर दें। हमारी CGPSC MAINS PROGRAMME इसी बात पर केंद्रित होने वाली है। CGPSC MAINS PROGRAMME का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य ये है कि छात्रों को मेंस में किस तरीके के अपने योजना बनाने होंगे, किस तरीके की आंसर राइटिंग करनी होगी, उससे उनको मार्गदर्शन दिया जा सके। हम प्रमुख रूप से ये देखते हैं कि सिलेबस जब छात्र देखता है, जब समझता है, तो कई बार ऐसा कॉन्फिडेंस आ जाता है और कि हम ये CGPSC का जो हमारा सिलेबस है उसे हम आसानी से पढ़ लेंगे और पढ़कर वो अपने यहाँ पर चले जाते हैं मेंस देने। तो जब मेंस देने जाते हैं और मार्क्स कम आते हैं या फिर वो सिलेक्ट नहीं हो पाते तो मन में एक ऐसे भाव आते हैं कि ऐसी कौन सी त्रुटि या ऐसी कौन सी कमी रह गई थी जिसकी वजह से हमारा मेंस का मेंस का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हुआ। और मुख्य रूप से अगर वो त्रुटि या कमी पर अगर हम बात करें तो वह ये हुआ कि हम आंसर राइटिंग पर विशेष ध्यान नहीं रख सके। हम अगर बहुत अच्छा पढ़ भी लें, बहुत सारी किताबें पढ़ लें, बहुत सारा ज्ञान अर्जन कर भी लें, लेकिन उसके बावजूद जब हम मेंस में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे तो इतने ज़्यादा ज्ञान अर्जन करने का कोई औचित्य नहीं रह जाता। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम ये CGPSC MAINS PROGRAMME ला रहे हैं। CGPSC MAINS PROGRAMME पर जैसा कि कल के वीडियो पर आनंद सर ने आपको बताया होगा कि ये क्या है, तो CGPSC MAINS PROGRAMME पर हम डिस्कशन कम्युनिटी पर कुछ क्वेश्चंस आपको देंगे। सारे ही सिलेबस को कवर किया जाने का प्रयास किया जाएगा, पेपर वन टू सेवन। इस सारे ही पेपर को इस तरीके से अरेंज किया जाएगा कि आपकी तैयारी इसके साथ-साथ में होती रहे।
हम यहाँ पर 15 दिन का शेड्यूल दे चुके हैं और ऐसे ही करते करते इस पूरे प्रोग्राम को लगभग 70 दिन से ज़्यादा का ये प्रोग्राम है उसको यहाँ पर संपन्न करेंगे। हम 3 दिन पहले ही, मतलब वीडियो आने के 3 दिन पहले ही डिस्कशन कम्युनिटी पर क्वेश्चंस दे देंगे। आप जब हमारे डिस्कशन कम्युनिटी पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको सारे ही सब्जेक्ट्स के वहाँ पर आपको टैब बने हुए दिखेंगे। आप दिए गए शेड्यूल के आधार पर उस टैब पर क्लिक करेंगे और टैब पर क्लिक करने के बाद आपको क्वेश्चंस दिखने लगेंगे। जो क्वेश्चंस होंगे, जो टॉपिक होगा उससे संबंधित क्वेश्चंस आपको दिखने लगेंगे। जो क्वेश्चन होंगे वो अलग-अलग वर्ड लिमिट और मार्क्स पर आधारित होंगे। जैसा कि दिए गए शेड्यूल के आधार पर हमारा सबसे पहला जो यहाँ पर डिस्कशन कम्युनिटी में टॉपिक आया है वो पॉलिटी से संबंधित है। जब हमारे डिस्कशन कम्युनिटी के टैब को आप ओपन करेंगे तो वह पेपर 3 पर जाकर क्लिक करेंगे, वहाँ पर आपको संविधान से संबंधित कुछ प्रश्न दिखेंगे। उन प्रश्नों को देखकर आप वहाँ पर अपने उत्तर लिखेंगे। जब आप वहाँ पर उत्तर लिखेंगे तो आप ये ध्यान रखेंगे कि आप अच्छे से वहाँ पर लिखें, शब्दों के जो सीमा है उसको भी ध्यान में रखें। तो जब आप वहाँ पर उत्तर लिखेंगे तो उत्तर लिखने के कई तरीके हो सकते हैं। आप डायरेक्टली वहीं पर उत्तर लिख लें या फिर पेपर पर लिखकर आप उसे इमेज के फॉर्म में वहाँ पर पोस्ट कर दें। जब आप वहाँ पर उत्तर लिख लेंगे और साथ ही साथ आपके जैसे कई आपके जो प्रतिभागी होंगे वो भी सेम यही काम करेंगे, तो आपको उसी क्वेश्चन पर मल्टीपल लोगों के यहाँ पर क्या दिखेंगे, आंसर्स दिखेंगे। उन आंसर्स को देखने के बाद आप अपना स्वयं मूल्यांकन कर सकते हैं और साथ ही साथ आप दूसरों का भी मूल्यांकन कर सकते हैं। आप अपने आप में भी सुधार की जो आवश्यकता है उसे आप बिल्ड कर सकते हैं और दूसरों को भी वहाँ पर कमेंट के तौर पर सुझाव दे सकते हैं। साथ ही साथ जो सब्जेक्ट के क्वेश्चन वहाँ पर होंगे, फैकल्टीज़ जो हमारे हैं, जो एक्सपर्ट फैकल्टीज़ जिन्होंने जिससे आपने मुलाकात किया है हमारे FTR प्रोग्राम में, वो भी वहाँ पर आकर आपको कमेंट करके आपको सुझाव देंगे। इस तरीके से बड़ी सी बड़ी मात्रा पर हम छात्रों को डिस्कशन कम्युनिटी पर आंसर राइटिंग के फॉर्मेट पर जोड़ देंगे। इस टॉपिक पर या जो वो क्वेश्चन हमारे डिसाइड हुए हैं उसके 3 दिन बाद, अर्थात अगर 21 तारीख को डिस्कशन कम्युनिटी पर क्वेश्चंस आ गए हैं तो 24 तारीख को आपको उससे संबंधित हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा वीडियो पर वो सारे क्वेश्चन के एक बेहतर उत्तर कैसा हो सकता था या किसने अच्छा लिखा है, इन सारे चीज़ों पर बात की जाएगी, जिससे आप एक सही गाइडेंस के तौर पर अपने अगले प्रयास पर बेहतरी ला सकें। तो यह है डिस्कशन कम्युनिटी का या CGPSC mains programme का कार्य करने का किस प्रकार की हम प्रणाली यहाँ पर स्थापित किए हैं। ये तो हो गई कि ये किस प्रकार से कार्य करेगा। अब हम बात करते हैं कि इस हमारे प्रोग्राम की विशेषता क्या। विशेषता ये रहेगी कि हम जो भी क्वेश्चंस आपसे डील करेंगे वो एग्ज़ाम के पैटर्न पर आधारित होगा और कई बार ऐसे भी क्वेश्चंस होंगे जिसकी संभावना बन रही है। अब ये संभावना कैसे हम डिसाइड करते हैं? संभावना डिसाइड करते हैं वर्तमान में जो भी मुद्दे यहाँ पर ज्वलित होते हैं, हॉट टॉपिक्स होते हैं, उससे हम ये संभावना निकाल लेते हैं कि सारे सिलेबस से ये वाला पार्ट अभी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो ये एक तरीके की इसकी विशेषता है कि जब भी हम पैटर्न पर भी बात करेंगे, संभावित प्रश्नों पर भी बात करेंगे और साथ ही साथ शब्द सीमा पर कैसे बंधा रहा जाए, किस प्रकार से बाकी लोगों ने काम किया, तो वो भी देखकर आप समझ पाएंगे। ये इसकी विशेषता हो गई। अब बात करते हैं इसका लाभ क्या, आपको इसका लाभ क्या मिल रहा है। सबसे प्रमुख लाभ तो यही है कि आपको, अगर आप सब्जेक्ट्स को एक ऊपर या ओवरव्यू आपको पता है, आपने पढ़ा है, तो इस आगामी मेंस के लिए आपको किसी भी प्रकार के कोचिंग करने की आवश्यकता लगभग ना के बराबर है। क्योंकि आप जब सब्जेक्ट्स पढ़े हैं तो आपको एक फिनिशिंग की आवश्यकता है कि आप जब आंसर लिखें तो उसमें एक फिनिशिंग कैसा रखा जाए जिससे आप अपनी अच्छी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकें। तो मेंस के क्लास या कोचिंग जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अर्थात आपके जेबों पर बहुत ज़्यादा भार नहीं पड़ेगा। सबसे पहला लाभ तो आर्थिक लाभ यहाँ पर हो जाता है। दूसरा यहाँ पर लाभ क्या, दूसरा लाभ ये है कि जब आप उस टॉपिक पर या फिर जब आप हमारे शेड्यूल के साथ बंधे रहेंगे तो आपके ऊपर सेल्फ अकाउंटेबिलिटी बनेगी। आप अपने आप को खुद से बांध कर रखेंगे, क्योंकि ये सत्तर दिनों तक का प्रोग्राम है, मतलब मेंस के समीप तक आप पहुंच जाएंगे। अगर आप दिए गए शेड्यूल के आधार पर अपने आप को बांधे रखते हैं तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कैसे आपका टॉपिक पे टॉपिक करते हुए सब्जेक्ट और सब्जेक्ट करते हुए आपका डिफरेंट पेपर आपके तैयार हो जा रहे हैं। तो अपने आप को खुद को बांधे रखने के लिए बहुत ही ये सहायक होगा। ये हो गया इसका दूसरा लाभ। अब हम बात करते हैं अगला लाभ। अगला लाभ ये है कि जब आप इस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करके डिस्कशन कम्युनिटी में पोस्ट करेंगे तो आपके आंसर्स लोगों को दिखेंगे और लोगों के आंसर्स आपको दिखेंगे। तो इस तौर पर आप अपना स्वयं यहाँ पर इवैल्यूएशन कर सकते हैं, मूल्यांकन कर सकते हैं कि किसने बेहतर आंसर लिखा और वो बेहतर आंसर होने का पैमाना क्या था। आप ये भी देख सकते हैं कि कैसे आप बेहतर आंसर खुद लिख रहे हैं और कैसे आपके आसपास के लोग जो आपके साथ में वहाँ कॉम्पिटिटर बनकर बैठने वाले हैं उससे आपकी स्थिति क्या है। तो ये आपका सेल्फ इवैल्यूएशन के लिए भी ये ज़रूरी होगा। अगला यहाँ पर लाभ ये होगा कि जब भी आप उस क्वेश्चन के आंसर्स लिखेंगे तो एक प्रकार से आप अपने नोट्स की तैयारी कर रहे होंगे। देखिए, जब हम मेंस देने जाते हैं तो एक दिन में दो पेपर होता है और मेंस के समीप के जो समय होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल रहता है। उस टाइम पर आप ये कोशिश करते हैं कि आप सारे पेपर, पेपर के जितने भी सिलेबस के पार्ट हैं आप उसको जल्दी से रिवाइज कर सकें। और रिवीजन करने के लिए अगर आप मोटी बुकों की तरफ अगर आप रुख करेंगे तो आप और ज़्यादा स्ट्रेस हो जाएंगे। तो इसलिए ये बहुत ही अनिवार्य हो जाता है कि आपके पास में एक सिनॉप्सिस की तरह पर अपना सेल्फ क्रिएटेड नोट्स हो। इस CGPSC MAINS PROGRAMME में जब आप बने रहेंगे, जब आप अपने आंसर्स लिखेंगे तो वो कॉपी आपके पास जो रहेगी वो एक प्रकार का आपका सिनॉप्सिस ही हो गया। वह पेपर जो हो गया वो ऐसा ही हो गया जिसको आप एग्जाम के समीप जल्दी से पलटाते हुए पन्नों को रिवाइज कर लें, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस बूस्ट होता रहेगा, जो कि बहुत ज़रूरी है इस फील्ड में।
तो ये हो गया आपका सेल्फ नोट्स बनने की यहाँ पर बात। अब हम बात करते हैं इसमें अगले लाभ की। अगले लाभ की बात यह है कि जब आपके पेपर को आपने लिख तो लिया, लेकिन उसके बाद आपको चाहिए कि आपका पेपर बेहतर था या नहीं था, किसी एक्सपर्ट के द्वारा उसमें कुछ सुझाव मिलना, मतलब कि उसमें और क्या बेटर हो सकता था, तो वह भी आपको मिलता रहेगा हमारे वीडियोस के माध्यम से और उसके आपके डिस्कशन कम्युनिटी में कमेंट के माध्यम में भी। तो इतने सारे लाभ के तौर पर आप CGPSC mains programme को देख सकते हैं। तो ये हो गया इसका लाभ। तो मोटा-मोटी अगर देखा जाए तो मैं यही कह दूंगा कि CGPSC mains में बहुत अच्छा अगर आपको स्कोर करना है और एक तार्किक और एक योजनाबद्ध तरीके से अपनी इस जितने भी समय बचे हुए हैं उसको आप योजनाबद्ध तरीके से गुजारना चाहते हैं, तो इस CGPSC mains programme में आपका बना होना अनिवार्य है। और साथ ही साथ यह आपको जो लाभ मिलने वाला है वो कॉस्ट क्या है उसकी, तो ज़ीरो लॉ कॉस्ट है, आपको कोचिंग जाने की ज़रूरत ही नहीं है इस चीज़ पर। अब हम अपने अगले पिलर्स पर बात करेंगे और वो अगला पिलर जो हम बात करने वाले हैं वह ये है कि जब आप आंसर लिखने उतर ही रहे हैं तो आपको किन विशेष बातों पर ध्यान रखना होगा। सबसे प्रमुख बात जो आपको ध्यान में रखना है वह ये है कि सबसे बेहतर उत्तर का पैमाना नहीं है, आप उसको डिफाइन नहीं कर सकते हैं। क्योंकि जब भी आप मेंस आंसर राइटिंग करें और आप ये देखें कि सबसे बेहतर या सबसे बेस्ट आंसर कैसा होना चाहिए, तो इसका कोई भी एक परफेक्ट डेफिनेशन नहीं है। ये चीज़ आप ध्यान में रखें। CGPSC ने अपने नोटिफिकेशन पर या फिर किसी भी अपने अन्य माध्यम से या मीडियम से ये नहीं बताया है कि आंसर ऐसे ही लिखना है। तो सबसे पहले तो आप ये परफेक्ट आंसर की डेफिनेशन की तलाश तो बंद कर दें। परफेक्ट आंसर नहीं होता, लेकिन फिर भी उसके बाद लोग कॉम्पीट कैसे करते हैं, तो ये पूरी की पूरी कहानी प्रैक्टिस पर जाकर टिक जाती है। देखिए, जब आप मेंस की आंसर लिखते हैं तो आपके लिए ये ध्यान होना चाहिए कुछ प्रमुख बातों पर, उस पर मैं बात करूंगा अभी, कि आप ये समझ लें कि कोई एक परफेक्ट आंसर नहीं होता, तो आप किसी दूसरे के आंसर देखकर अगर आप उस तरीके से नहीं लिख पा रहे हैं तो अपने आप को डीमोरलाइज और डीमोटिवेट ना करें, सबसे प्रमुख बात है। क्योंकि जब आप सिविल सर्विसेज पर आते हैं तो आपको हमेशा अपनी कमियों पर ध्यान देने से ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि आप बेहतर कैसे हो सकें। आप अगर अपने कमियों को लेकर अगर व्याकुल होंगे, बेचैन होंगे, तो बेशक तौर पर आपकी परफॉर्मेंस डाउन होगी। तो आप क्या करें, आप हमेशा अपने मॉडिफिकेशन पर ही केंद्रित रहें, अपने सुधार पर ही केंद्रित रहें, इसी में ही आपका भलाई है और इसी तरीके से ही आप अपने लक्ष्य तक बहुत जल्दी पहुंच सकते हैं। <clears throat> जब मेंस के क्वेश्चन आपको मिलेंगे डिस्कशन कम्युनिटी पर, तो आप उस क्वेश्चन पर अपने आप को सबसे पहले तो मेरा ऐसा सुझाव है कि बांधे ना। आपको कोई क्वेश्चन अगर दिखता है कि वो थर्टी वर्ड पर है तो आप के पास तीन दिन का समय है। आप डिस्कशन कम्युनिटी पर जब आंसर लिखें तो आप यह सुनिश्चित करें कि डिस्कशन कम्युनिटी पर आपका सबसे बेस्ट आंसर ही वहाँ पर आना चाहिए। उसके पहले आपके पास तीन दिन है, इस तीन दिन पर आपको क्या करना है, आपको वो टॉपिक पढ़ना है। सबसे पहले जो टॉपिक दिया गया है उसको पढ़ने के बाद उसके क्वेश्चंस पर आपको जाना है। उस क्वेश्चन पर जाने पर जब आप लिखने की शुरुआत करें तो अपने दिमाग से उन सारी चीज़ों को हटा दें कि अच्छा शब्द कैसा होगा, अच्छे वर्ड। सबसे पहला जो रिक्वायरमेंट होता है वो ये होता है लिखना। अगर आप लिखेंगे ही नहीं, अगर आप पहली सीढ़ी पर चढ़ेंगे ही नहीं, तो आप वो अंतिम सीढ़ी तक पहुंचेंगे नहीं। तो सबसे प्रमुख जो बात है कि आपको लिखना पहले ज़रूरी बन जाता है। आप सबसे पहले उसको लिखें, आपके पास तीन दिन का समय है। लिखने के बाद आप उसको फिर से क्या करिए, विजुअलाइज करिए, उसको एनालाइज करिए और उसके बाद उसको सुधार करते करते जब आप ये अपने अंदर वो कॉन्फिडेंस आ जाए कि यह जो आंसर है ये सब आपका सबसे बेस्ट आंसर है, उसको आप जाकर डिस्कशन कम्युनिटी पर लिख दें। उसके बाद ही आप सही तरीके पर अपना इवेल्युएशन कर पाएंगे। अब बात ये आती है कि जब मैंने ये कहा कि आपको लिखना सबसे पहले ज़रूरी है या फिर वो बेहतरी कैसे होगी, तो कैसे किया जाए आंसर राइटिंग पर काम, उस पर बात कर लेते हैं। तो आंसर राइटिंग पर जैसे मैंने आपको कह दिया कि कोई भी एक परफेक्ट आंसर की परिभाषा नहीं होती, तो फिर अगर परिभाषा नहीं होती तो फिर हम बेहतर कैसे लिखें, इन सारी चीज़ों पर बात करते हैं। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट बात हो जाता है आंसर राइटिंग का, वो होता है उन तीन पिलर से सबसे पहला पिलर। आंसर राइटिंग जब भी आप करें तो तीन पिलर्स हमेशा अपने ध्यान में बना कर रखें। पहला पिलर जो होता है वो होता है कंटेंट। आपसे जो भी क्वेश्चन है पूछा गया है उस क्वेश्चन का आप कंटेंट अच्छे से वहां पर लिखें। कंटेंट अच्छे से लिखने का मतलब है कि सबसे पहली बात तो गलत नहीं होना चाहिए। अगर आप कितना भी अच्छा वहाँ पर लिख रहे हैं, अंडरलाइन किए पड़े हैं, अच्छी राइटिंग है, खूबसूरत लेखन शैली है आपकी, अच्छे शब्दों का प्रयोग कर लेते हैं आप, उसके बावजूद भी अगर आप उस क्वेश्चन का गलत आंसर लिख जाते हैं तो ये सब चीज़ों का तो कोई औचित्य ही नहीं है, क्योंकि सबसे पहले कंटेंट आपका सही होना चाहिए, उसके बाद ही गाड़ी आपकी आगे बढ़ेगी। तो सबसे पहले सही कंटेंट होना चाहिए। अब इस कंटेंट पर जो अगला यहाँ पर इंपॉर्टेंट आप चीज़ आपको ध्यान में रखना है वो रखना है कि टू द पॉइंट होनी चाहिए। तो मैंने क्या कहा, पहला पिलर आंसर राइटिंग पे कंटेंट, कंटेंट का सही होना अनिवार्य है और दूसरा टू द पॉइंट होना चाहिए। जो पूछा गया है आपसे वही आपको वहाँ पर लिखना है। कई बार क्या होता है कि जो पूछा जाता है हम उस पर उस क्वेश्चन को देखते हैं और उस क्वेश्चन को हमको बहुत आसान लगता है और हम बहुत ज़्यादा गोल गोल ज़रूरत से ज़्यादा जानकारी वहाँ पर देने की कोशिश करने लगते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा जानकारी देने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि शब्द सीमा है आपके पास। तो जितना पूछा गया है उतना ही टू द पॉइंट आपको कंटेंट वहाँ पर लिखना होगा। ना आपको गोल गोल घुमाना है और ना ही आपको यहाँ ऐसा करना है कि ज़रूरत से ज़्यादा आपको लिख देना है। चाहे आपको वो आंसर कितना भी बेहतर तरीके से पता हो, आपको कितनी भी अन्य जानकारी हो, आप भावनाओं में नहीं बहेंगे। आप यहाँ पर अपने आप को बांध कर रखेंगे और बांधने का तरीका यही है कि टू द पॉइंट रखें। जितने कंटेंट सही होने चाहिए और कंटेंट जितना टू द पॉइंट होगा उतना ही ज़्यादा बेहतर आप चित्र बना पाएंगे जांचकर्ता के दिमाग में अपने। उसके बाद आता है दूसरा पिलर। दूसरा पिलर होता है भाषा। जब भी आप आंसर लिखें तो आपको अब आंसर के भाषा पर विशेष ध्यान देना है। किस प्रकार से, देखिए आप कोई एक चीज़ जानते हैं, जैसे मान लीजिए मैं उदाहरण के लिए हम इकोनॉमी का ही लेते हैं और इकोनॉमी पर आपसे पूछ लिया गया है कि आप जीडीपी के बारे में बताइए, डिफाइन जीडीपी, जीडीपी को परिभाषित करें। तो जीडीपी को परिभाषित करने के लिए सबसे पहले तो आपका कंटेंट सही होना चाहिए, आप कुछ गलत नहीं लिखेंगे। उसके बाद टू द पॉइंट होना चाहिए। टू द पॉइंट होना चाहिए कहने का मतलब है कि जीडीपी को अगर परिभाषित आप करेंगे तो एक निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को उस भौगोलिक क्षेत्र का सकल घरेलू उत्पाद या ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहा जाता है। Money value of all the final goods and services produced within a territory in a specific period of time is called gross domestic product of that particular territory. ये हो गया जीडीपी की परिभाषा। अगर आप इस परिभाषा को देखें, कंटेंट आपका बिल्कुल सही है और उसके बाद टू द पॉइंट है। इसमें मैंने ये नहीं बताया कि जीडीपी में किसकी आय जोड़ेंगे किसकी नहीं जोड़ेंगे, क्या इसमें खराबी होता है, ना मैंने जीएनपी की कहानी बताई, ना जीडीपी का महत्व बताया। हमको वहाँ पर परिभाषा पूछा गया था, परिभाषा हमने पूछ बता दिया। अब जैसे ही भाषा के स्तर पर हम पहुँचते हैं तो भाषा पर हमने क्या देखा कि हम ऐसी भाषा का चयन किए जो किसी को भी समझ में आ जाएगा और भाषा का स्तर हमको ऐसा ना लगे कि एक सिविल सर्वेंट के जो यहाँ पर मानक होते हैं उसको मैच नहीं कर रहा है। इसको सामान्य रूप से ऐसा भी बोला जा सकता है, एकदम आसान भाषा में अगर कहा जाए कि एक कोई भी एक जगह होगा, उस जगह पर जितने भी यहाँ पर उत्पादन होंगे, उस उत्पादन का जितना भी मनी बनेगा, मुद्रा बनेगी, उसको जोड़ देंगे तो उस जगह का वो क्या बन जाएगा, सकल घरेलू उत्पाद। ये भाषा के स्तर अगर आप चुनेंगे तो समस्या है। आपको भाषा का स्तर ऐसा रखना होगा जो सिविल सर्वे सर्वेंट के मानकों पर वो मैच कर रहा हो। तो आपको अपने भाषा शैली पर पकड़ बनानी होगी, अच्छे शब्दों का प्रयोग करना होगा और साथ ही साथ एक अच्छे स्टेटमेंट फॉर्मेशन का भी यहाँ पर आपको प्रयोग करना पड़ेगा। देखिए, कई बार ऐसे भी विचारधारा यहाँ पर आती हैं कि जब आप इकोनॉमी का पेपर लिखें तो ऐसा लगे कि इकोनॉमिस्ट ने लिखा है और ज्योग्राफी के पेपर लगे तो ज्योग्राफर ने लिखा है। देखिए, हमको उन सारे बातों पर ध्यान नहीं देना है। आप इकोनॉमिस्ट के लिए एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, आप ज्योग्राफर के लिए एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, आप सिविल सर्वेंट के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो आपकी जो भाषा शैली होनी चाहिए वो सिविल सर्वेंट की तरह होनी चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जब कोई इकोनॉमिस्ट आपके पेपर को पढ़े तो उसे ये लगे अरे ये क्या लिख दिया है। आपको ये भी चीज़ पर ध्यान रखना है। मतलब भाषा का स्तर सरल के साथ साथ में स्टैंडर्ड भी दिखना चाहिए। बहुत ही आसान शब्दों में अगर कह दिया जाए तो जो न्यूज़पेपर में आप जिस तरीके का आप आर्टिकल वगैरह पढ़ते हैं, और या फिर कह दिया जाए कि जैसा आपने एनसीईआरटी की किताबों को पढ़ा है, जैसा उसमें भाषा शैली और शब्दों का चयन देखने को मिलता है, वैसा ही आपको उत्तर में भी अपने अपने आंसर राइटिंग में भी डेवलप करना होगा। आपको ये ध्यान रखना होगा कि आंसर जो होगा वो सरल भी रहे और वो स्टैंडर्ड भी लगे। ये हो गया दूसरे यहाँ पर पिलर की बात, जिसमें हमने लैंग्वेज या भाषा पर बात की। अब हम आते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण और अंतिम पिलर पर, और वह पिलर होगा प्रेजेंटेशन का। देखिए, जब भी हम आंसर लिखते हैं तो हम अपने आप को कितना बेहतर तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं वहाँ पर, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर मुझे पता बहुत कुछ है और उसे मैं नहीं अच्छे से रिप्रेजेंट कर पा रहा हूँ तो फिर वहाँ पर जो रुचि बनने वाली है जांचकर्ता की, उस रुचि में कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी हो जाएगी। तो उसे और आकर्षित करने के लिए आपको प्रेजेंटेशन पर काम करना होगा। जैसे फॉर एग्जांपल कि कई बार ऐसा सुनते हैं हम कि आंसर जब भी लिखें तो पैराग्राफ में होना चाहिए, कई लोग कहते हैं पॉइंट पर होना चाहिए कि पॉइंट डाल डालकर हम आंसर लिख लें। देखिए, ये दोनों ही आप देखें तो दोनों ही सही हैं और दोनों ही कोई यहाँ पर एक परफेक्ट डिफाइन नहीं करता। जिस प्रकार का प्रश्न है उस प्रश्न का कितना बेहतर तरीके से आप उत्तर यहाँ पर लिख लेंगे, ये डिसाइड करता है पैराग्राफ में लिखना है कि पॉइंट पर लिखना है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने जीडीपी को परिभाषित करने के साथ साथ में एक और प्रश्न जोड़ दिया कि जीडीपी को परिभाषित करें एवं उसके महत्व को बताएं, तो ये क्वेश्चन आप जब आंसर फॉर्मेट पर लाएंगे तो आप क्या करेंगे कि जब जीडीपी की परिभाषा होगी उसे तो पॉइंट पर लिखने का कोई औचित्य नहीं बनता, वहां पर तो आप पैराग्राफ पर ही लिखेंगे, जैसा डेफिनेशन अभी थोड़ी देर पहले बताया। अब अगर बात आती है महत्व की, तो महत्व आपका बेहतर तरीके से दिखेगा अगर आपने पॉइंट पर बताया है, क्योंकि आपसे इसमें महत्व पूछा गया है। तो आप महत्व नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः ऐसे करके छः सात महत्व अगर आप बता देंगे तो जांचकर्ता को दिख जाएगा कि परिभाषा जानने के बाद इसको छः महत्व पता है जीडीपी का। तो इस तरीके से आप पैराग्राफ और पॉइंट के ये दो समुदाय और दो विचारधाराओं की जंग में ना घुसें। आप ये समझ लें कि दोनों ही सही हैं। आ, ये सुनिश्चित होता है कि किस प्रकार का क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन पर किस प्रकार तरीके किस प्रकार से आप पैराग्राफ से अच्छे रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर पॉइंट से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये आपको वहां पर डिसाइड करना होगा। कई बार ऐसा होता है कि आप बहुत सारा शब्द वहां पर लिख चुके हैं और आपको लगता है कि इसमें से कुछ प्रभावी शब्द ऐसे हैं जो उस पूरे ही स्टेटमेंट या पूरे ही उत्तर को बहुत अच्छे से डिफाइन कर जाएगा। उस उत्तर या उस शब्द को आप अंडरलाइन करना ना भूलें। जब आप अंडरलाइन करते हैं तो जांचकर्ता के सामने जब वो पेपर आता है तो वह देखता है कि जो अंडरलाइन वाले शब्द हैं उन पर उसकी ध्यान पहले पड़ती है। पहले ही अगर ध्यान पड़ जाए तो वो बहुत ही आसानी से समझ जाता है कि आपको इस क्वेश्चन को समझने में बहुत ही आसानी थी और आपने बेहतर तरीके से वो इंपॉर्टेंट कीवर्ड उसके आंखों के सामने ले आए और बहुत आसानी से वो कॉन्फिडेंटली वो चेक करके आपके पेपर को आगे बढ़ा देगा और अच्छे मार्क्स भी मिल जाएंगे, घबराइएगा मत। तो अंडरलाइन करना ना भूलें ऐसे शब्दों को।
कई बार ऐसा होता है कि शब्द सीमा हमें कम लगते रहती है और हमें लगता है कि इसमें जितनी शब्द सीमा दी गई है उसे हम बेहतर तरीके से नहीं लिख पा रहे हैं इस आंसर को, तो आप बिल्कुल वहाँ पर टेबल का, फ्लो चार्ट का, एरो डायग्राम का उपयोग कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें प्रेजेंटेशन पर आती हैं। जब आप अंतर वाले उत्तर लिखें तो बेहतर तरीका तो अंतर का यही होता है जो हमने हमारे स्कूलों में सीखा है। क्या होता है कि दोनों ही जगह पर, जैसे मान लीजिए जीडीपी और जीएनपी के मध्य अंतर बना दिया गया है, पूछा गया है, तो आप एक तरफ जीडीपी लिखें, एक तरफ जीएनपी लिखें, एक आप दो कॉलम पर इसे रख दें और दो कॉलम पर रखने के बाद आप पॉइंट से रख दें। जैसे पहला जो आधार होगा परिभाषा का, दूसरा जो आधार रहेगा वो महत्व का, तो ऐसे करके आप पॉइंट वन टू थ्री करके दोनों के ही आप अंतर लिख लें, क्योंकि जब आप ऐसे अंतर लिखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि जब आप पहला पॉइंट पढ़ते हैं जीडीपी का तो आपने पढ़ा और पहला पॉइंट का जो आधार था, परिभाषा था, ठीक वो जीएनपी कितना अंतर करता है वो उसके बाजू में ही दिख जाएगा। अगर आप अंतरों को ऐसा पैराग्राफ फॉर्मेट पर अगर आप लिखेंगे तो पहले वो पूरा पैराग्राफ वो जीडीपी के बारे में पढ़ चुका और उसके बाद जब जीएनपी पर पढ़ेगा तो उसे खोजना पड़ेगा कि जीडीपी का जो सेकंड लाइन लिखा था उसके अंतर यहाँ पर जीएनपी की कौन से लाइन पर है, तो ये चेक करने वाले को थोड़ा सा जटिल लगेगा। तो प्रेजेंटेशन का कोर ही यही है, कोर ये है कि आप जांचकर्ताओं को कितने आसानी से अपने ज्ञान को यहाँ पर दिखा दें, कितने आसानी से आप अपनी बात को रख दें और कितने प्रभावित तौर से आप दूसरों की तुलना पर अपने आप को वहाँ पर स्थापित कर दें। यह है प्रेजेंटेशन का मेन यहाँ पर ऑब्जेक्टिव। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो आंसर राइटिंग जब आप करें तो जब भी आप कोई क्वेश्चन पढ़ें तो पहले रुक जाइए, पहले सोचिए कि इसका कंटेंट क्या होगा, कंटेंट क्या होगा, आप जाइए कि सही कंटेंट और टू द पॉइंट कंटेंट ये होने वाला है। उसके बाद जब आप उस पर पहुंचे तो आप देखें कि एक सही भाषा शैली वहां पर क्या होनी चाहिए, एक अच्छा स्टेटमेंट वहां पर फॉर्म कैसे हो रहा है, इस पर आप आइए और उसके बाद आप प्रेजेंटेशन को सोचिए कि कैसे मैं इसको अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर सकता हूं। इन तीन पिलर्स पर जब आप निष्कर्ष निकाल लें तब आप आंसर लिखने पहुंच जाएं। ये कब की बात कर रहे हैं हम? हम ये बात कर रहे हैं हमारे इस CGPSC MAINS PROGRAMME के दौरान आपको ये अपनी शैली बनाकर रखनी होगी। जब आप ये सारी चीज़ें अपने अंदर डेवलप कर लेंगे तो धीरे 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 आप उस परफेक्ट आंसर के समीप पहुंच जाएंगे, जिससे आप दूसरों की तुलना पर अपने आप को बेहतर तरीके से मेंस पर रख आएंगे और दूसरों की तुलना पर बेशक अच्छे मार्क्स भी आप ले पाएंगे। तो मेंस आंसर राइटिंग का आत्मा ही है practice. Practice makes man perfect, women perfect भी आप कह सकते हैं, मिसोजिनिस्ट ना लगूं इसलिए ये कहावत दोनों के लिए अप्लाई होता है। तो आप मेंस आंसर राइटिंग क्या है? मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की कहानी है। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे इन तीन पिलर्स पर, तीन पिलर्स क्या है? कंटेंट, लैंग्वेज और प्रेजेंटेशन, सारे चीज़ों पर आप हर एक क्वेश्चन पर इसको अप्लाई करिए, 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 करते जाइए। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। आप हमारे CGPSC MAINS PROGRAMME के क्वेश्चंस वो उठाइए, आपको और भी कहीं क्वेश्चन मिलते हैं वहाँ से क्वेश्चन करिए। आप अपने आप को सिर्फ प्रैक्टिस में झोंक दीजिए।
जब आप प्रैक्टिस में झोंक देंगे तब आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके अंदर ये ऑलरेडी डेवलप हो चुका है। आपको बहुत आसानी से अब ये आपको सोचने की उस सब कहानियों में, उन चर्चाओं में अपने आप को व्यस्त रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि कैसे परफेक्ट आंसर होता है, क्या होता है। छोड़ दीजिए, आप अपने आप से कॉम्पीट करिए, आप दूसरों को छोड़ दीजिए। आप ये सुनिश्चित करिए कि आपका अगला जो आंसर होगा वो आपके पहले आंसर से काफ़ी बेहतर होने वाला है। बस आप ये सुनिश्चित करिए। अगर आप अपने आप से ही कॉम्पीट करते जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि आप अपने बेस्ट वर्जन की ओर बढ़ रहे हैं, और जब आप बेस्ट वर्जन की ओर बढ़ रहे होंगे तब आपको बहुत जल्दी और बहुत आसानी से आपको अपना लक्ष्य मिल जाएगा। तो प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करते करते इन सारी चीज़ों पर ध्यान रखिए और हमारे CGPSC MAINS PROGRAMME में लगातार बने रहिए। हमारे टेलीग्राम चैनल, हमारे वेबसाइट, हमारे यूट्यूब में लगातार हमारे साथ जुड़ते जाइए और भी लोगों को जोड़िए। क्या है कि सिर्फ अकेले अकेले लाभ लेने से लाभ थोड़ा छोटा हो जाता है, थोड़ा पुण्य भी कमाएंगे तो जल्दी सफलता मिलेगी। तो ज़्यादा लोगों को अपने साथ जोड़िए, ज़्यादा लोगों को इसका लाभ दिलाने पर सहायता करिए, हमारी भी आप भी, और हमें स्नेह और प्यार आप देते रहिए ताकि हमारे अंदर भी वो ऊर्जा बनी रहे जिससे और अपने बेहतरी और क्वालिटी पर हम काम कर सकें। तो इस तरीके से आप हमारे साथ जुड़ते जाइए। CGPSC MAINS PROGRAMME में यूट्यूब में वीडियो आपको आते रहेंगे लगातार, आनंद सर के द्वारा, मेरे द्वारा, अरुण सर के द्वारा और भी हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा आपको ये सारे वीडियोस गाइडेंस के आपको मिलते जाएंगे, तो बने रहिएगा। तो चलिए फिर इस CGPSC MAINS PROGRAMME की शुरुआत के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामना और इसमें आगे बढ़ते रहिए ताकि जब मेंस का एग्ज़ाम हो तब हम कॉन्फिडेंट रहें कि बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करके आने वाले हैं। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।